Gyan24 में Suman Sharma का प्यार भरा नमस्कार आप सभी को। आज दालचीनी के पाउडर से एक उपाय बताने जा रही हूँ अपने अपने घरों में पैसे को अट्रैक्ट करने के लिए, ठीक है। हम सब चाहते हैं कि लक्ष्मी हमारे घर में हमेशा आते रहें और धन का मतलब धन हमेशा भरा रहे हमारे घरों में, हमेशा पैसों का फ्लो रहे, ठीक है। सब चीज़ें एक तरफ, लेकिन मॉनेटरी बेनिफिट होना बहुत ज़रूरी है, फाइनेंशियली साउंड होना बहुत ज़रूरी है आज के डेट में, राइट। सो इस आ, पैसे की बरकत को अपने घर में हमेशा बनाए रखने के लिए और पैसे की अट्रैक्शन पावर को बनाए रखने में, मतलब जो ये धन धान्य से परिपूर्ण होने के लिए, लक्ष्मी जी के आगमन के लिए मैं कहूँगी कौन सा उपाय कर सकते हैं, तो दालचीनी का उपाय करेंगे। दालचीनी का पाउडर बना लीजिए थोड़ा सा, अगर आपको रेडीमेड पाउडर मिलता है तो ठीक है, अगर नहीं मिलता तो दालचीनी की स्टिक्स बहुत ईजिली अवेलेबल होती है और हम सबके घरों में होती है जनरली किचन में। उसको आप थोड़ा सा मिक्सी में पीस लीजिए, कुछ पाउडर एक चम्मच के लगभग में पाउडर बना लीजिए, ठीक है। दालचीनी क्यों इफेक्टिव है, अभी कुछ लोगों को सुन के लगेगा आप क्या ये दालचीनी और ये सब यूज़ करना पड़ेगा इन सब चीज़ों के लिए। मैं हमेशा कहती हूँ कि हर चीज़ की अपनी एनर्जी होती है और वो एनर्जी बहुत पावरफुल होती है, ठीक है। दालचीनी में बहुत तेज़ खुशबू होती है, बहुत तेज़ खुशबू है और दालचीनी की जो खुशबू है उसमें अट्रैक्शन की बहुत पावर्स हैं। दालचीनी बहुत सारी चीज़ों में यूज़ आता है जब हम आ, कोई स्पेल करते हैं, ठीक है, कोई भी अगर हम कोई उपाय करते हैं, दालचीनी के बहुत सारे उपाय हैं, धीरे धीरे मैं बताऊंगी। अभी सबसे पहला उपाय जो मैं बता रही हूँ वो इस चीज़ के लिए है कि आप किस तरह से पैसा अट्रैक्ट करोगे अपने घर में, बरकत को अट्रैक्ट करने के लिए क्या कर सकते हो, ठीक है। सो दालचीनी का पाउडर बनाएंगे और क्या करोगे आप, शुक्रवार के दिन, ध्यान रखिएगा सिर्फ और सिर्फ शुक्रवार, फ्राइडे के दिन, ठीक है, फ्राइडे के दिन आप सुबह से लेके शाम तक किसी भी वक्त ये आप उपाय कर सकते हो। बहुत सिंपल है। आप अपने मेन गेट पे अपना जो चेहरा है वो बाहर की तरफ करते हुए, ओके, सबसे पहले आप अंदर की तरफ, मतलब आप मेन गेट में अंदर खड़े हो और आप बाहर की तरफ देख रहे हो, ठीक है, अपने घर से बाहर की तरफ आप देख रहे हैं। वहां पे आप अपने हाथ पे, हथेली पे आप थोड़ा सा दालचीनी का पाउडर, आप हो सकता है आधा आधी चम्मच जो दालचीनी का पाउडर है वो अपने हथेली में यहाँ पे रखेंगे, ओके, रख के और फिर आप सिर्फ बोलेंगे लक्ष्मी जी हमारे घर में आए, इस खुशबू से धन हमारे घर में आकर्षित हो, अबंडेंस, बरकत हमारे घर में हमेशा बनी रहे। बस इतनी सी चीज आपको बोलना है इस आ, पाउडर में, और इस पाउडर को फिर आप बाहर की तरफ उड़ा दोगे, ऐसे करके फूंक मार के आप उड़ा दोगे इसे, ये हवा में फैल जाएगा, इसकी खुशबू फैल जाएगी।
ये खुशबू आप लोगों के घरों में अट्रैक्शन की वो पावर देगी, वो Positivity बिल्ड करेगी कि आप देखेंगे कि हर चीज़ में, चाहे वो आपका बिजनेस हो या फिर आपकी नौकरी हो या फिर किसी भी तरह से पैसे को, पैसा आपके घर में आएगा और रुकना भी शुरू होगा। बहुत इंपॉर्टेंट है ये उपाय, ज़रूर कीजिएगा। कितने फ्राइडे करने हैं तो एटलीस्ट नौ शुक्रवार कंटिन्यूअस करें। ओके, पीरियड्स में कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, कोई इसमें रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप पीरियड्स में कर सकते हैं इस उपाय को, ठीक है। अच्छा, पहला तो ये घर के अंदर से आपने बाहर की तरफ किया तो आपने ये बोला, जब आप बाहर दूसरा उसी वक्त पहले आप अंदर से बाहर की तरफ उड़ाएंगे, फिर आप बाहर आके आप अपने दरवाजे से थोड़ा बाहर निकल करके और अपने दरवाजे मेन गेट की तरफ अपना चेहरा करते हुए फिर थोड़ी सी दालचीनी का पाउडर लेंगे, बिल्कुल थोड़ा आप वन फोर्थ टेबल स्पून ले सकते हो, ठीक है, एक चौथाई बिल्कुल ज़रा सा अपना ले लो, ठीक है। और उसको लेकर के फिर जो आप बोलोगे वो ये बोलोगे कि मेरे घर में बरकत, धन, अपार धन बहुत है, मेरा घर धन धान्य से भरा हुआ है, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, लक्ष्मी जी मेरे घर में हैं। इस तरह से बोलते हुए, ये Positivity बोलते हुए, और आप इस पाउडर को अपने दरवाजे की तरफ ब्लो करेंगे, ठीक है। पहला आपने बाहर की तरफ ब्लो किया, बाहर के एनवायरनमेंट को शुद्ध किया, ठीक है, ये बोलते हुए इसके बाद आप अपने दरवाजे पे अंदर की तरफ शुद्धि कर रहे हैं, आप अंदर की तरफ इस दालचीनी के पाउडर को उड़ाएंगे। इसका मतलब है कि अब आप ये जान चुके हैं कि आपके घर में बरकत आ चुकी है, लक्ष्मी माँ आ चुकी हैं, धन धान्य से परिपूर्ण आपका घर हो चुका है और आप इसके लिए ग्रेटफुल हैं और thank you बोल रहे हैं, शुक्रिया कर रहे हैं, ठीक है। जब हम शुक्राना अदा कर देते हैं किसी चीज़ के लिए तो समझ लीजिए वो चीज़ परमानेंट हो जाती है, उसमें कोई डाउट नहीं रहता फिर, ठीक है। तो ये उपाय तब ख़त्म हो जाता है जैसे ही आपने शुक्राना अदा किया और दालचीनी के पाउडर को उड़ाया, ठीक है। अब ये दालचीनी का पाउडर अगर नीचे गिरा है तो क्या करना है, कुछ नहीं, थोड़ी देर छोड़ दीजिए, इसकी खुशबू को फैलने दीजिए। इसमें जो इंटेंस स्मेल है इसकी, बहुत तेज़ खुशबू जो है इसकी, वो खुशबू वहाँ रहने दीजिए। और फिर आप चाहें तो इसे आप झाड़ू लगा करके पौधों में डाल सकते हैं इसकी मिट्टी को, या जिस भी तरह से आप, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। एक बार आपने ब्लो कर दिया, इसकी स्मेल अब वहाँ पे फैल गई है, उतना ही काम था इसका, ठीक है। तो आप चाहें तो एक ही बार में दालचीनी के पाउडर को बना सकते हैं, बना के रख सकते हैं और फिर हर शुक्रवार को इसको आप कर सकते हो, पूरे दिन में कभी भी, सिर्फ शुक्रवार को करेंगे और फिर आप इसका मिरेकल खुद अपनी अपनी लाइफ में देख लीजिएगा, बहुत पावरफुल है ये, ठीक है। सो that's all, इतना ही है। और I hope इसमें कोई और क्वेश्चंस नहीं ऐड होंगे because सब कुछ क्लियर मैंने कर दिया है यहाँ पे कि दालचीनी का पाउडर बनाना है, फिर से रिपीट कर देती हूँ। और शुक्रवार के दिन पहले घर के बाहर की तरफ, फिर बाहर खड़े होके घर के अंदर की तरफ आपको दालचीनी का पाउडर हथेली में लेके उड़ाना है और जो चीज़ें मैंने बोली है बोलने के लिए वो चीज़ें बोलनी है आपको। पॉजिटिव रहना है, thank you thank you thank you बोलना है, वापस अंदर आ जाना है, धन्यवाद देना है, शुक्राना देना है, ठीक है। इतना नौ शुक्रवार कंटिन्यूअस करना है बस। इसके बाद इसका इफेक्ट आपको धीरे धीरे दिखने लगेगा, आप खुद फील करने लगेंगे कि हाँ कुछ तो चीज़ है, कुछ तो बात हुई है, चेंज हुआ है घर में। ओके, सो ये कीजिए and yes, thank you so much, धन्यवाद आप सभी का। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट उपाय के साथ फिर से मिलूंगी।